नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके एक बहुत ज़रूरी सवाल का जवाब देने वाला हूँ कि क्या आपको वैक्सीन लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, और अगर आप लेते हैं तो कौन सी वैक्सीन आपको प्रेफर करनी चाहिए। तो इसके अलावा भी वैक्सीनेशन से जुड़े आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेंगे। ये सवाल सिर्फ मेरे पेशेंट्स के या मेरे रिलेटिव्स के ही नहीं हैं, जो यूट्यूब पर आप पेशेंट्स मेरे को फॉलो करते हैं, जो होम्योपैथी को समझते हैं, उनके भी ये बहुत कॉमन सवाल हैं। तो आशा करूँगा इस शॉर्ट वीडियो में आपको आपके सभी सवालों के जवाब मिल पाएँ। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो में कि क्या मेरे को वैक्सीनेशन हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों, मेरा वैक्सीनेशन ऑलरेडी हो चुका है और मैं अपने वैक्सीनेशन के दोनों डोजेस अर्ली फरवरी में लगभग ले चुका हूँ और टच वुड अभी तक मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई है। दूसरा सवाल यह है कि मुझे कौन सी वैक्सीन लगी थी, तो मैं ऑलरेडी Covishield vaccine के दोनों डोजेस मैंने लिए हैं और इनिशियली Covishield लेने की फ़र्स्ट डोज के बाद दो दिन तक मुझे थोड़ी समस्या हुई थी, जिसमें मुझे स्पेशली बॉडी एक काफ़ी हुआ था, पर्सपिरेशन बहुत ज़्यादा आया था, मेरे को थोड़ा सा हेडेक भी रहा था, ड्राउजीनेस भी रही थी और हल्की फुल्की वीकनेस थी। जो मेरा इंजेक्शन का साइट ऑफ पेन था वहाँ पे बहुत ज़्यादा मुझे कोई ऐसी समस्या नहीं हुई, कोई साइट ऑफ पेन मेरे लिए नहीं रहा। अब जो नेक्स्ट सवाल है कि क्या वैक्सीन से कॉम्प्लिकेशन हो रहे हैं। देखिए, मैं कोई रिसर्चर नहीं हूँ, लेकिन जितने मेरे नोन हेल्थ वर्कर्स हैं, मेरे फेलो कलीग्स हैं, सभी लोगों ने वैक्सीनेशन लिया है और मेरी नॉलेज में अभी तक किसी को भी कोई भी कॉम्प्लिकेशन फेस नहीं करना पड़ा है। तो आप वैक्सीनेशन सेफ़ है, आप वैक्सीनेशन ले सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि क्या वैक्सीनेशन लेने के बाद कोई प्रिकॉशन रखना है। जी हाँ, जब आप वैक्सीनेशन ले लेते हैं तो आपको प्रिकॉशन वही सेम है, मास्क आपको ज़रूर पहनने हैं, सैनिटाइजेशन ज़रूर करना है, थोड़ा सा आपको सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, लेकिन एक्सरसाइज आपको ज़रूर करनी है। बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करनी है, लेकिन हल्की फुल्की एक्सरसाइज ज़रूर करनी है और आपको अपनी डाइट का ध्यान रखना है कि आपको एक न्यूट्रिशियस डाइट लेनी है ताकि वैक्सीनेशन से आपको समस्या ना हो। अब जो नेक्स्ट एक सवाल था कि कौन सी वैक्सीन लें। अब मार्केट में इस समय कौन सी वैक्सीन अवेलेबल है? Covaxin अवेलेबल है और Covishield अवेलेबल है एंड रिसेंटली अब Sputnik-V भी इंडिया में आ चुकी है। तो जो ये सवाल है ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा है, इसका जवाब आसानी से देता हूँ आपको कि देखिए, जो Covishield है ये Covishield Oxford AstraZeneca and Serum Institute of India की वैक्सीन है। Covaxin भारत बायोटेक की है एंड स्पुतनिक रशियन मेड है।
फ़र्क तीनों में क्या है कि जो स्पुतनिक 5 है और Covishield है ये लगभग सिमिलर वैक्सीन्स हैं, because ये रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन्स हैं। रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन का मतलब क्या है कि यहाँ पर आपने एडिनो वायरस लिया और इसके साथ में जो आपका सार्स कॉव टू था उसके आपने स्पाइक प्रोटीन्स का जीनोम लिया और दोनों को कंबाइन करके आपने एक रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन प्रिपेयर किया। ये Covishield और स्पुतनिक 5 दोनों का सेम है। अब जो Covaxin है जो कि इंडियन मेड भारत बायोटेक की वैक्सीन है, यहाँ पर क्या है, इनएक्टिवेटेड या फिर किल्ड सार्स कॉव टू वायरस है जो उन्होंने इस वैक्सीन के अंदर लिया है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी स्पुतनिक 5 और कोवैक्सीन Covishield है ये दोनों सिमिलर हैं एंड Covaxin जो है वो डिफरेंट है। तो अब अगला सवाल ये होता है कि इन तीनों में से फिर हमें फिर तो हमें Covaxin लेनी चाहिए क्योंकि Covaxin ज़्यादा इफेक्टिव है। इसका सवाल का जवाब समझिए कि जो एफिशिएंसी रेट है वो स्पुतनिक 5 का अभी तक सबसे ज़्यादा माना गया है अराउंड 91%, जबकि Covaxin का है it is 80% and Covishield का है 75%। अब Covishield के संग में जो रीसेंट रिसर्चेज आई हैं या रीसेंट मटेरियल्स हमारे पास अवेलेबल हैं, रिसर्च मटेरियल्स, वो कहते हैं कि Covishield में इनिशियली जो हेल्थ वर्कर्स को हम लोगों को लगी थी that was at an interval of 28 days, 28 दिन में Covishield लगी थी। अब जो रिसेंट रिसर्चेज हैं वो कहती हैं कि हमें लगभग 48 डेज़ या 52 डेज़ में दूसरी डोज Covaxin की लेनी चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि जो पुरानी रिसर्च है वो कहती है, जो जो रिसर्चेज हैं वो कहती हैं Covishield 28 डेज़ पे लेने पे उसका एफिकेसी रेट लगभग 60% से कम है, जबकि अगर आप इसको 48 डेज़ या 52 डेज़ में लेते हैं तो इसका एफिशिएंसी रेट 75% से ज़्यादा है, जबकि को Covaxin का जो है वो लगभग 80% के आसपास है और स्पुतनिक 5 का 91% के आसपास है। अब अगर आप तीनों में से मुझसे पूछे कौन सी लेनी चाहिए तो मैं कहूँगा आपके पास जो भी वैक्सीन अवेलेबल हो आप उस वैक्सीन को लें, because it is not alone the vaccine which is controlling your immune system, but it is you and your diet and your regime who is controlling the immune system of your body. कि आपकी शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए सिर्फ वैक्सीन जिम्मेदार नहीं है। आप क्या खा रहे हैं, आप अपना ख्याल किस तरह रख रहे हैं, कितनी एक्सरसाइज कर रहे हैं, किन चीज़ों के ऊपर आप फोकस कर रहे हैं, ये भी चीज़ें रिस्पॉन्सिबल हैं उस वैक्सीन के एफिशिएंसी के लिए। अब एक और इम्पॉर्टेंट सवाल था जो लोगों ने मुझसे पूछा कि आपने जो Covishield vaccine ली, उस Covishield vaccine को लेने के बाद आपको क्या लगता है आप क्या इन्फेक्ट नहीं होंगे? देखिए, इस सवाल का जवाब सीधा-सीधा ये है कि अगर मैं किसी भी कोविड पेशेंट के कांटेक्ट में आता हूँ और अगर मैंने प्रिकॉशंस का ध्यान नहीं रखा है, सैनिटाइजेशन का ध्यान नहीं रखा है, मैंने प्रॉपरली जो मेरी किट थी उसे नहीं यूज़ किया है, डबल मास्किंग यूज़ नहीं करी है, तो 100% मैं भी कोविड से अफेक्टेड हो सकता हूँ।
लेकिन मेरी रिकवरी जो होगी वो हो सकता है थोड़ी सी जल्दी हो और ईजी हो, स्मूथ हो, मुझे समस्याएं ज़्यादा ना हो और मेरे शरीर में कॉम्प्लिकेशंस ना आएँ। इसलिए आपको जो भी वैक्सीन मिल रही हो आप आराम से उस वैक्सीन को लगवाएं। अब अगला सवाल ये है कि अगर आपने Covishield की एक डोज ले ली है और आपको सेकेंड डोज Covaxin की मिल रही है, या फिर आप Covaxin की एक डोज ले चुके हैं और Covishield की दूसरी मिल रही है, तो क्या ऐसा करना चाहिए? देखिए, इसका सवाल सीधा सा है, जब आपकी बॉडी में अलग-अलग तरह के से बनी हुई ऑलरेडी एक डोज लग चुकी है तो आपका Immune System उसके लिए ट्रिगर ऑलरेडी हो चुका है। अब सपोज करिए किसी ने रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन ले ली, यानी किसी ने Covishield ले ली और उसने दूसरा डोज Covaxin का लिया, तो क्या होगा, आपका Immune System कंफ्यूज हो जाएगा और जो रिजल्ट्स मिलने चाहिए वो रिजल्ट्स आपको नहीं मिलेंगे। एक और इम्पॉर्टेंट सवाल ये था कि क्या आपको वैक्सीनेशन के संग में होम्योपैथिक मेडिसिन लेनी चाहिए? ये सवाल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और इसका जवाब ये है कि देखिए, अगर आपको किसी भी वैक्सीनेशन के बाद समस्या पैदा हो रही है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो रही है जो कि तीन दिन से ज़्यादा एक्सटेंड कर रही है, तो ऐसे में होम्योपैथिक मेडिकेशन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और कई सारे पेशेंट्स को मैंने ये मेडिकेशन देकर नॉर्मल किया है। बहुत सारे हेल्थ वर्कर्स को भी, जो मेरे कलीग्स थे, उन्हें भी मैंने दवाइयाँ दी हैं और मेडिसिन से जो छोटे-मोटे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उससे उन्हें इम्प्रूवमेंट आया है और जल्दी इम्प्रूवमेंट आया है। तो इसलिए समझ लीजिए वैक्सीन्स बिल्कुल सेफ़ हैं। आप वैक्सीन्स के संग में होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं, लेकिन अपना ध्यान रखिए, डाइट का ध्यान रखिए, जो आपका रिजिम है उसका ध्यान रखिए। अलग-अलग वैक्सीन की दो अलग-अलग डोजेस बिल्कुल मत लीजिए और वैक्सीनेशन टाइम पे लीजिए। आशा करता हूँ कि वैक्सीनेशन से जुड़े आपके सवालों के जवाब मैंने सारे दे दिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई समस्या लग रही हो, कोई आपके मन में डाउट हो, तो आप प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और आप चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं इसी तरह आप तक सही जानकारियाँ पहुँचा पाऊँ। मेरी तरफ से नमस्कार, thank you.